जब आप टाइम-मैनेजमेंट शब्द सुनते हैं तो आप शायद सोचते हैं अपने दैनिक कार्यों की To-Do लिस्ट बनाने के बारे में, या फिर आप शायद सोचते हैं कौन से काम को आप ज़्यादा प्राथमिकता देंगे और कौन से काम को कम, prioritisation के बारे में। या शायद टाइम-मैनेजमेंट शब्द सुन आप सोचते हैं कि आप कैसे प्लान करेंगे कि भिन्न गतिविधियों पर आप कितना समय लगाएँ। ये सभी टाइम-मैनेजमेंट के आयाम हैं, पर मुझे लगता है कि टाइम-मैनेजमेंट या समय-प्रबंधन को देखने के दो तरीके हैं। एक सूक्ष्म पहलू, micro-aspect, और एक व्यापक या स्थूल पहलू, macro aspect. इन दोनों पहलुओं को थोड़ा गहराई से समझते हैं। पृथ्वी की अपनी धुरी पर एक पूरी रोटेशन को हम 24 घंटे कहते हैं। अपने रोज के जीवन में समय की हमारी यही समझ है। इस बात को नज़र में रखते हुए जरा सोचिए, आप पृथ्वी की अपनी धुरी पर इस रोटेशन को धीरे तो कर नहीं सकते, यानी आप समय को खींचकर ज़्यादा तो कर नहीं सकते, परंतु आप यह ज़रूर कर सकते हैं कि दिए हुए समय में आप ज़्यादा काम कर लें, और यह निर्भर करता है आपकी ऊर्जा और उत्साह पर। क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि कुछ ऐसे दिन होते हैं जब आप बहुत सारे काम खत्म कर डालते हैं और कुछ ऐसे दिन होते हैं जो यूँ ही निकल जाते हैं और आपको थोड़ी शर्मिंदगी भी होती है कि आपने उस दिन कितना कम काम किया। इन दोनों दिनों में भिन्न क्या है? शायद जिस दिन आप बहुत सारे काम निपटा पाए उस दिन आपकी ऊर्जा और आपका उत्साह ज़्यादा था और उस दिन आपका ध्यान भी काम में केंद्रित रहा। इसके विपरीत जिस दिन आपकी प्रोडक्टिविटी कम थी उस दिन शायद आपकी ऊर्जा भी कम थी और हो सकता है उस दिन आप नकारात्मक भावनाओं, नेगेटिव इमोशंस की चपेट में भी थे, जिस करके आप काम पर ध्यान केंद्रित तो रखना चाहते थे पर आपका दिमाग बार-बार उस बात पर जा रहा था जो आपकी नकारात्मक भावनाओं का कारण थी और इसलिए आपका ध्यान उस दिन बटा हुआ रहा। समय तो निर्धारित है, एक दिन में 24 घंटे, इसलिए अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए टाइम-मैनेजमेंट की उपयोगिता सीमित है, पर अपनी ऊर्जा पर आप काम कर उसे ज़रूर बढ़ा सकते हैं। फिर ऊर्जा के उच्च स्तर के साथ उपलब्ध सीमित समय में भी आप ज़्यादा काम कर सकते हैं। नियमित व्यायाम, पौष्टिक आहार और पर्याप्त नींद आपकी ऊर्जा बढ़ाने के तीन सरल तरीके हैं। फिर आत्म जागरूकता और अपनी भावनाओं पर नियंत्रण अपनी ऊर्जा बढ़ाने का अगला स्तर है। हमारी नकारात्मक भावनाएँ, नेगेटिव इमोशंस, कैसे हमारा समय नष्ट करती हैं, इसे समझते हैं। बिल्कुल वैसे जैसे जब दांत में कुछ फंस जाता है तो जीभ बार-बार वहीं जाती है। हमारे दिमाग की भी यह बीमारी है कि अगर कोई नकारात्मक विचार आ जाए तो दिमाग बार-बार उसी को कुरेदता रहता है।
शायद आपने ध्यान दिया हो कि जिस दिन आपकी आउटपुट कम होती है, उस दिन आपका दिमाग बार-बार वो एक नकारात्मक विचार दोहराता रहता है और आपकी अधिकतर ऊर्जा इसी रिप्ले में व्यर्थ चली जाती है। अगर आप अपनी नकारात्मक भावनाओं पर नियंत्रण रख पाएं तो आपके पास उस नेगेटिव रिप्ले पर जो टाइम वेस्ट हुआ है वो सारा टाइम वापस मिल जाएगा। साथ ही सकारात्मक भावनाएं जो उत्साह उत्पन्न करती हैं वो कारण बन जाएंगी आपकी प्रोडक्टिविटी और अधिक बढ़ाने का। हाँ, ऊर्जा के उच्च स्तर के साथ भी लक्ष्य निर्धारित करना, गोल सेटिंग, अपने लक्ष्यों के अनुसार अपनी दिनचर्या की योजना बनाना, टास्क प्लानिंग, जांचना कि कौन से कार्यों को प्राथमिकता देनी होगी, prioritisation, कौन से कार्य पर आप कितना समय देंगे इस पर नियंत्रण रखना, टाइम कंट्रोल, और शिथिलता, लेजीनेस एंड प्रोक्रेस्टिनेशन, इनसे निपटना, ये सभी समय का बेहतर प्रबंधन करने के यानी टाइम-मैनेजमेंट के महत्वपूर्ण पहलू हैं और आपकी उत्पादकता बढ़ाने में काम आते हैं। कई तरीके, ऐप्स इत्यादि हैं जो टाइम-मैनेजमेंट में आपकी मदद कर सकते हैं। उदाहरण के लिए लक्ष्य निर्धारण और कार्य प्राथमिकता के लिए आप आइसनहावर विधि का प्रयोग कर सकते हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति ड्वाइट आइसनहावर कहते थे, मेरे को दो तरह की समस्याएं होती हैं, तत्काल समस्याएं और महत्वपूर्ण समस्याएं, अर्जेंट और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स। उनके इस अवलोकन के आधार पर आइसनहावर विधि में आप एक्स एक्सिस पर ज़रूरी कार्य और वाई एक्सिस में महत्वपूर्ण कार्य के साथ दो बाय दो का मैट्रिक्स बनाते हैं। आपको जो चार क्वाड्रेंट मिलते हैं वो हैं न तो महत्वपूर्ण और ना ही तत्काल काम, neither important nor urgent work, जैसे कि इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप के मैसेजेस को देखना जो कि अधिकतर वेस्ट ऑफ टाइम ही होते हैं। महत्वपूर्ण तो नहीं मगर तत्काल काम, not important but urgent work, phone call जैसी रुकावटें। महत्वपूर्ण और तत्काल काम, इंपॉर्टेंट एंड अर्जेंट वर्क, जैसे कि आग लग जाना या इम्तिहान या कोई काम खत्म करने की डेडलाइन। तत्काल तो नहीं मगर महत्वपूर्ण काम, not urgent but important work, जैसे आपका स्वास्थ्य, आपका परिवार या ऐसे लक्ष्य जो जीवन को सार्थक बनाते हैं। जरा सोचिए कि कितना समय आप लगाते हैं उन कार्यों पर जो आपको तत्काल ही करने होते हैं और कितना समय आप लगाते हैं उन कार्यों पर जो आपकी नज़र में आपके लिए महत्वपूर्ण है। बेशक तत्काल कार्यों को करना आवश्यक है, पर आपको आपके लिए जो महत्वपूर्ण है उस पर भी समय और ध्यान देना चाहिए।
आपको किस कार्य पर कितना समय लगाना चाहिए, इस पर नियंत्रण रखने के लिए आप To-Do लिस्ट बना सकते हैं, जिसमें हर दिन के कार्यों को प्राथमिकता के अनुसार आप लिखते हैं और जैसे जैसे वो कार्य पूर्ण होते जाते हैं, आप उन्हें अपनी लिस्ट से हटाते जाते हैं। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि हर To-Do लिस्ट के साथ एक स्टॉप डूइंग लिस्ट भी बनाना आवश्यक है, जिसमें वे सभी कार्य डालने चाहिए जो कि अधिकतर समय बर्बाद ही करते हैं, जैसे कि नकारात्मक भावनाओं की चपेट में रहना। और फिर पूरी कोशिश करनी चाहिए इन कार्यों को न करने की। स्टॉप डूइंग लिस्ट बना इन कामों को न करने से ही समय निकलता है To-Do लिस्ट के कामों को करने का। अपनी To-Do लिस्ट बनाते हुए तत्काल और महत्वपूर्ण कार्यों की भिन्नता को भी ध्यान में रखना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप केवल तत्काल कार्यों में ही अपना पूरा समय लगा रहे हों। आपको जो भी महत्वपूर्ण लगता है उन कार्यों के लिए भी पर्याप्त समय ढूंढना जरूरी है। यहाँ एक प्रोफेसर की कांच की बोतल की प्रसिद्ध कहानी को दोहराना सार्थक होगा। इस प्रोफेसर ने कांच की बोतल ली और उसे बड़े पत्थरों से ऊपर तक भर दिया और अपने छात्रों से पूछा कि क्या बोतल पूरी भरी हुई है? सभी छात्रों ने कहा हाँ। प्रोफेसर ने फिर छोटे कंकड़ लिए और बोतल को हिलाते हुए बोतल में भर दिए। कंकड़ पत्थरों के बीच ठीक से फैल गए। उसने फिर छात्रों से पूछा कि क्या अब बोतल पूरी भरी हुई है? सभी छात्रों ने हामी भरते हुए कहा हाँ। प्रोफेसर ने फिर रेत ली और रेत को बोतल में डाल दिया। रेत शेष सारी खाली जगह में भर गई। छात्रों ने कहा कि हाँ, अब बोतल पूरी तरीके से भर गई है। कांच की बोतल दर्शाती है आपका पूरा जीवन काल। पत्थर दर्शाते हैं वो चीजें जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे अच्छा स्वास्थ्य, आपका परिवार, रिश्ते, सार्थक जीवन लक्ष्य, आध्यात्मिक खोज इत्यादि। कंकड़ दर्शाते हैं वो चीजें जो बहुत महत्वपूर्ण नहीं हैं पर फिर भी आपके लिए मायने रखती हैं, जैसे कोई शौक यानी हॉबी। रेत दर्शाती है वो सारा समय जो उन चीज़ों पर व्यर्थ जाता है जो आपके लिए खासकर दीर्घकाल लॉन्ग टर्म में ना तो महत्वपूर्ण है और ना कुछ खास मायने रखती हैं, जैसे मटीरियल पोजेशंस जोड़ना, एक और बड़ा घर, एक और बड़ी गाड़ी इत्यादि, या वो समय जो बहुत ज़्यादा टेलीविज़न, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम इत्यादि में आप लगा देते हैं। यह कहानी जो समझाने की कोशिश कर रही है वह है कि यदि आपका सारा जीवन काल, जो कि कांच की बोतल दर्शाती है, अगर आप इसे पूरा रेत से भर देते हैं, रेत यानी वो चीज़ें जो आप तत्काल करते हैं पर जो महत्वपूर्ण नहीं है, तो आपके पास कंकड़ और पत्थरों के लिए जो दर्शाते हैं महत्वपूर्ण चीज़ें, उनके लिए तो समय बचेगा ही नहीं।
इसलिए जब आप चुनाव करें कि आप अपने समय का उपयोग कैसे करेंगे तो ये निर्णय समझ-बूझ के लीजिए, क्योंकि दुनिया का सबसे कीमती संसाधन है समय। एक पल जब चला जाता है तो लौट के फिर वापस नहीं आता। ब्रह्मांड के लिए नहीं, पर हम नश्वर मानवों के लिए समय बहुत जल्दी समाप्त हो जाता है। For us mortals time is always ticking away. इस वीडियो के दूसरे भाग में हम समय प्रबंधन के व्यापक या स्थूल पहलुओं, macro aspects of time management को देखेंगे।